दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि आपके सफ़ेद बाल काले, घने, लंबे, सिल्की, शाइनी हो जाएं, तो आप इस नुस्खे का उपयोग करिए। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आप अपने बालों को काला, घना, लंबा, मोटा और सिल्की शाइनी बना सकते हो। 100% ये नुस्खा मेरा काम करेगा, इस्तेमाल करोगे और इसका रिजल्ट 100% आपको मिलेगा। तो इसके लिए आपको करना क्या है, नुस्खा तैयार करने के लिए सबसे पहली सामग्री आपको लेनी है ये कैस्टर ऑयल। एक बात मैं आपको बता दूं, इससे आपके बाल काले भी होंगे और साथ ही साथ जो मेरी बहनें बालों को लंबा करना चाहती हैं तो आपके बाल लंबे भी होंगे, बालों का ग्रोथ शुरू हो जाएगा, नए बाल उगने स्टार्ट हो जाएंगे। यानी कि बालों से जुड़ी कोई भी समस्या है आपकी जड़ से सही होगी और जड़ से क्या होगी, समस्याएं जड़ से ख़त्म होंगी। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है कैस्टर ऑयल। कभी भी कैस्टर ऑयल, एरंडी का तेल कभी भी अकेला नहीं लगाया जाता है सिर में, क्योंकि ये काफ़ी थिक होता है, गाढ़ा होता है। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, डालेंगे नारियल का तेल। तो एक चम्मच मैंने ले लिया है कैस्टर ऑयल और ये मैंने ले लिया है एक चम्मच नारियल का तेल। अगर आपको नारियल का तेल पसंद नहीं है तो आप इसमें सरसों का तेल भी मिला सकते हो, बहुत अच्छा होता है सरसों का तेल भी और नारियल का तेल भी। तो इन दोनों में से कोई सा भी तेल इस्तेमाल आप कर सकते हो। तो दोनों चीज़ों को यहाँ पे मैंने मिक्स कर दिया है। इससे पहले दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आप लोग सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूल जाते हो, सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों में शेयर कर देना, ठीक है, व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर। अब यहाँ पे अगली जो चीज़ है, यहाँ पे मिलाएंगे हम aloe vera gel. Aloe vera gel मैंने यहाँ पे मार्केट का लिया है, आप चाहो तो ताज़ा पौधा हो आपके पास में तो उस पत्ती में से जेल निकाल करके इसमें इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने करीबन एक चम्मच ही एलोवेरा जेल डाला है। सारी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे। जो भी सामग्री है ये सारी सामग्री आपके बालों की रीग्रोथ स्टार्ट कर देगा, बाल आपके नए उगने लगेंगे, बालों को घना बनाएगा, काला बनाएगा, सिल्की बनाएगा, शाइनी बनाएगा, कहने का मतलब है बालों में चमक लाएगा। अब जो ये सामग्री है ये क्या है, नींबू। नींबू का रस हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसका हमें मात्र आधा टी स्पून, अगर आप बूंद से ड्रॉप से नापेंगे तो चार से पाँच ड्रॉप इसमें आप नींबू का रस डाल देना, ठीक है। नींबू होता है क्या, ब्लीच की तरीके से काम करता है। ये हमारे स्कैल्प में जो धूल मिट्टी गंदगी की वजह से हमारे जो रोम छिद्रों में ब्लॉकेज आ जाता है, जिससे कि क्या होता है कि आप कुछ भी अपने बालों में लगाते हैं, तेल वगैरह अप्लाई करते हैं, तो वो आपका जड़ों तक नहीं पहुंच पाता है। तो ये क्या करेगा, आपके स्कैल्प को क्लीन करेगा, जिससे कि आप इस Home remedy को लगाएंगे तो ये आपको पूरा असर करेगा, बालों की जड़ों तक पे ये जाएगा और आपकी बालों की जड़ों को ये मजबूत बनाएगा। अगली सामग्री जो है यहाँ पे है हल्दी पाउडर। अब हल्दी पाउडर आप लोग सोच रहे होंगे ये बालों को काला कैसे करेगा, करेगा क्यों करेगा?
क्योंकि ये जो हल्दी पाउडर है मात्रा में एक चुटकी मिलाना होगा, बहुत ज़्यादा नहीं। आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ पे मैंने जो हल्दी पाउडर इस्तेमाल किया है, ये मैंने इसलिए किया है कि ये हल्दी पाउडर आपके बालों में, बालों की जड़ों में जो इन्फेक्शन हो जाता है, यानी कि जैसे गर्मियों का मौसम चल रहा है, इस मौसम में कहीं पसीने की वजह से इन्फेक्शन होता है, छोटे छोटे दाने निकले आते हैं, बाल बहुत ज़्यादा तेज़ी से झड़ने लगते हैं, रूसी हो जाती है, तो ये सारी प्रॉब्लम आपकी ख़त्म हो जाएंगी इस हल्दी पाउडर से, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं और एंटी फंगल गुण होते हैं। तो किसी भी प्रकार से आपके गर्मी के मौसम में बालों में इन्फेक्शन नहीं होगा, जिससे कि आपके जब बालों में इन्फेक्शन हो जाता है दोस्तों, तो क्या होता है कि बाल टूटने लगते हैं, बहुत तेज़ झड़ने लगते हैं। यानी अगर आप ऐसा मानिए, अगर आपके बाल रोज़ नियम से सौ दो सौ बाल अगर टूटेंगे ना, तो आपके क्या हो जाएगा, सिर गंजा हो जाएगा। तो ये कहने का मतलब है ये आपकी सारी प्रॉब्लम ख़त्म करेगा और ये जो आप सोल्यूशन लगाओगे, ये नुस्खा लगाओगे, तो आपके बालों की जड़ों पर ये काम कर सकेगा। तो आप क्या करें, सारी चीज़ों को मिक्स करिए। अब आप इसे अपने बालों की जड़ों में अच्छे से लगा लीजिए, पूरे बालों की जड़ों में, स्कैल्प में अच्छे से लगा देना। और लगाने के बाद में आप मसाज कर देना करीबन पाँच मिनट, और मसाज करने के बाद इसे छोड़ देना। आप चाहो तो इस नुस्खे को रात में सोने से पहले लगा लीजिए, तो आपको पूरी रात के लिए इसको छोड़ना होगा। और अगर आप रात भर नहीं लगाना चाहते हैं तो इसे आप नहाने के करीबन तीन से चार घंटे पहले लगाइएगा अपने बालों में, ठीक है। और लगा करके इसको छोड़ दीजिए चार घंटे के लिए। और उसके बाद में आपको क्या करना है, किसी भी माइल्ड शैम्पू से अपने बालों को साफ कर लेना है। तो इस तरीके से अगर इस नुस्खे को आप हफ्ते में दो बार इस्तेमाल करते हो तो आप देखना आपके बाल बिल्कुल नेचुरल तरीके से जड़ों से काले होंगे, साथ ही साथ असमय आपके बाल सफ़ेद नहीं होंगे और जो बाल आपके सफ़ेद हो चुके हैं वो काले हो जाएंगे, ठीक है ना। और वो भी स्थायी रूप से आपको इसका फ़ायदा मिलने वाला है। तो इस नुस्खे का इस्तेमाल करिए, मुझे कमेंट करके बताइए। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें।